फटाक 30 सेकंड में खबर डाउनलोड कीजिए Tak App.
क्योंकि अपराधियों पर, माफियों पर, दंगाइयों पर वार किया है, प्रहार किया है। बुलडोजर की मार अवैध कब्जों पर चली है। इसीलिए उत्तर प्रदेश की जनता एक बार फिर भाजपा की सरकार को वापस देखना चाहती है। ये वही लोग हैं जो कहते हैं हम नई सपा हैं। ये वही सपा है जिनसे जनता खफा है। और 10 मार्च को अखिलेश जी कहेंगे ईवीएम बेवफा है।
मौजूद हैं अनुराग ठाकुर जी। अनुराग ठाकुर जी लगातार आप कैंपेनिंग कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में, लखनऊ में आपको देख पा रहे हैं, कल भी आप गंज चौराहे पर थे, क्या देख पा रहे हैं यूपी में इस समय, क्या मन बनाया हुआ है?
उत्तर प्रदेश में आज आपने देखा महिला कार्यकर्ता सड़कों पर, चौराहों पर आकर हाथ में प्ले कार्ड पकड़कर खड़े थे और उन्होंने कहा बहू और बेटी सुरक्षा अधिकार देने का काम किया तो भारतीय जनता पार्टी ने किया है। किसी की बहू हो, किसी की बेटी हो, यहाँ पर सुरक्षित महसूस करती है। और जो पाँच साल पहले दिन दिहाड़े सड़कों से अपहरण होता था, बलात्कार की घटनाएं आती थी, आपराधिक मुकदमे दर्ज किए जाते थे, वो आज उस तरह से नहीं है, क्योंकि अपराधियों पर, माफियों पर, दंगाइयों पर वार किया है, प्रहार किया है। बुलडोजर की मार अवैध कब्जों पर चली है। इसीलिए उत्तर प्रदेश की जनता एक बार फिर भाजपा की सरकार को वापस देखना चाहती है।
समाजवादी पार्टी लगातार कह रही है कि हमने जो काम किए हैं उसका फीते काट रहे हैं योगी आदित्यनाथ, इस पर आप लोगों का क्या टेक है?
देखिए, ये वही लोग हैं जो कहते हैं हम नई सपा हैं। ये वही सपा है जिनसे जनता खफा है। और 10 मार्च को अखिलेश जी कहेंगे ईवीएम बेवफा है।
आप लोगों ने सत्रह में जब सरकार बनाई BJP ने तो ओबीसी, नॉन यादव ओबीसी बहुत बड़ा फैक्टर था, और इस बार अखिलेश ने जिस तरह से गठबंधन में जोड़ा है, आपको क्या लग रहा है कि इस बार कंपटीशन टफ?
आप आंकड़े निकालिए पिछले 10 दिन के, कितने एमएलसी, कितने विधायक, कितने पूर्व विधायक, कितने पूर्व मंत्री और कितने ब्लॉक के प्रमुख भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन किए सपा को छोड़कर और बाकी दलों को छोड़कर। ये बहुत बड़ी लिस्ट है।
आपने सवाल उठाया जो सूची जारी देर से हुई है या अभी एक सूची आई है दूसरी नहीं।
मैंने कहा दूसरी सूची जारी नहीं कर पाए क्योंकि सपा के गठबंधन के उम्मीदवारों की सूची ये एक चार शीटर जैसे, जैसे चार शीट होती है ना जिसमें नाम लिखे होते हैं, उस तरह से दिखती है। कोई जेल वाला है, कोई बेल वाला है। उसका जवाब आज तक अखिलेश जी नहीं दे पाए कि जेल वाले बेल वालों को टिकटें क्यों दी। और ये उम्मीदवार नहीं है, ये जनता की उम्मीदों पर वार करने वाले।
अनुराग जी, गोरखपुर से ही क्यों, अयोध्या क्यों नहीं सीएम योगी के लिए?
भारतीय जनता पार्टी तय करती है, सेंट्रल इलेक्शन कमेटी, कि किसको कहां से लड़वाना है। और योगी आदित्यनाथ जी भारतीय जनता पार्टी के ऐसे सिपाही हैं जिन्होंने पांच लोकसभा के चुनाव जीते, पांच साल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। ये चुनाव भी भारी मतों से जीतेंगे। और अखिलेश जी को मैं इतना कह दूं, आप तो पांच साल उत्तर प्रदेश में नजर नहीं आए, विदेशों में घूमते थे। कोरोना के समय भी जनता के दुख सुख का साथी बना तो योगी आदित्यनाथ जी भारतीय जनता पार्टी।
आखिरी सवाल ले रहा हूँ सर। सर, ये अनुराग ठाकुर हमारे साथ मौजूद थे, इन्होंने बताया कि BJP सरकार जो है तैयार है इस बार, चाहे अखिलेश यादव हो या कोई विपक्ष हो, सरकार BJP की बननी। कैमरामैन रोहित के साथ समर्थ श्रीवास्तव।